तीसरी बात हम कहना चाहते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा निमेटोड का प्रॉब्लम आता है। आप देखेंगे कि पहले साल में कम, लेकिन यदि दूसरे तीसरे साल आप यही उसी खेत में फसल लेते हैं तो सूत्रकृमि का प्रभाव बहुत ज़्यादा बढ़ता है। आप जड़ों में देखेंगे इसमें गांठें बन जाती हैं और उसमें बहुत सूक्ष्मदर्शी इसमें सूत्रकृमि होते हैं। इनका अभी प्रभावी नियंत्रण के लिए जो आजकल आजकल के जो नए शोध हुए हैं उसमें फिप्रोनिल नाम की दवा बहुत ही कारगर पाई गई है, जिसका पाँच से छः किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से यदि हम मिट्टी में पौधे की जड़ के पास एप्लीकेशन करें हर तीन महीने पे, यानी नौ महीने की यदि फसल है तो इसमें तीन बार हर तीन महीने के अंतराल पे फिप्रोनिल पाँच से छः किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से आप यदि इस्तेमाल करते हैं तो निश्चित रूप से ये सूत्रकृमि का प्रभाव कम होगा आपके फसल में, आपका पौधा स्वस्थ रहेगा। इसमें लाल मकड़ी का प्रभाव बहुत ज़्यादा होने लगा है, आजकल देखने में आता है, खास करके गर्मी के सीज़न में, अप्रैल महीने से लेकर के जून महीने तक, मानसून से पहले तक खेतों में माइट्स यानी मकड़ी का बहुत ही तेज़ प्रकोप होता है। और इस मकड़ी को यदि नियंत्रित नहीं किया जाए तो पूरा पौधा आपका बिल्कुल पत्तियाँ बिल्कुल पीली पड़ जाती हैं, पत्तियों के नीचे इनके जाला जाला बन जा, जाल बन जाता है और ये पत्तों के रस को चूस जाते हैं। मकड़ी के नियंत्रण के लिए सबसे अच्छी जो दवा अभी हम लोगों ने अपने शोध से परिणाम से लिया है उसमें एवासिन करके दवा आई नाम से आती है बाज़ार में, एबामैक्टिन। ये दवा मात्र एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में घोलकर यदि हम इसका छिड़काव हर पंद्रह दिन के अंतराल पे दो से तीन बार यदि करते हैं तो मकड़ी का बिल्कुल ही प्रभाव ख़त्म हो जाता है। अन्य कीटों में जो इसमें प्रकोप जिनका होता है, जिससे काफ़ी दुष्परिणाम आते हैं हमारे फसल पे, उसमें सफ़ेद मक्खी भी है और एक कद्दू का लाल भृंग जिसको रेड पंपकिन बिटल बोलते हैं। ये रेड पंपकिन बिटल को कंट्रोल करने के लिए नोवाक्रा नामक दवा का आप एक मिलीलीटर दवा प्रति लीटर पानी में घोल करके यदि छिड़काव करते हैं, दो से तीन छिड़काव तीन से चार दिन के अंतराल पे करें तो आपका पौधा स्वस्थ रहता है, पत्तियां आपकी स्वस्थ रहेंगी। इसके अलावा फसल में कई बार आपके सफ़ेद मक्खी का भी प्रकोप होता देखा गया है और सफ़ेद मक्खी के लिए एक दो दवाइयाँ हैं जो बहुत ही सुलभ हैं, जैसे इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ प्रतिशत सांद्रण का बाज़ार में उपलब्ध है। इसका मात्र एक एम एल दवा तीन लीटर पानी में घोल करके यदि आप छिड़काव करते हैं नियमित रूप से तीन से चार चार दिन के अंतराल पे, तो ये दो से तीन स्प्रे में ही आपका पूरा फसल सुरक्षित हो जाता है।